Hello friends, welcome to all in our YouTube channel. So आप लोग देख रहे हैं कि कैसे हम लोग मैथ्स की सीरीज को स्टार्ट कर चुके हैं आपके अंदर से मैथ्स की फोबिया को दूर करने के लिए। और जैसा कि हमारा टारगेट है, आपको जीरो से हीरो बनाना है, यानी कि बेसिक टू एडवांस पर ले जाना है। तो टाइटल आप देख चुके हैं। आज हम बात करने वाले हैं कुछ बेसिक टॉपिक की, यानी कि evennumbers, oddnumbers और प्राइम नंबर की। ओके, ये बहुत ही बेसिक टॉपिक है और इनको समझने के लिए हम किसी पेन पेपर का यूज नहीं करेंगे, सिर्फ ध्यान से चीजों को सुनेंगे और समझेंगे, क्योंकि हर एक चीज को सीखने के लिए जरूरी नहीं है पेन पेपर ही होना, होना चाहिए आपके पास। अगर आप कंसंट्रेट कर रहे हैं तो आप उसको बहुत अच्छे से सीख सकते हैं। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं बात करूंगी evennumbers। ओके, evennumbers कौन से नंबर होते हैं? तो इवन नंबर वो नंबर होते हैं जो टू से डिवाइड हो सकते हैं, यानी कि जो टू से इजीली डिवाइड हो जाते हैं। जिससे कि एग्जाम्पल टू, फोर, सिक्स, एट, टेन, ट्वेल्व, फोर्टीन, सिक्सटीन, ऐसे करके बहुत सारे नंबर्स होते हैं। आप चेक करके देखिए, अगर वो टू से डिवाइड हो रहा है तो इट मीन्स वो नंबर कैसा है, इवन नंबर है। लेकिन अगर मान लीजिए मैंने कोई बड़ा नंबर दे दिया, एग्जाम्पल फाइव वन एट सेवन, तो आप कैसे चेक करेंगे? आप इसको डिवाइड करके देखेंगे टू से डिवाइड हो रहा है या नहीं। अगर डिवाइड हो जाता है तो इट मीन्स इवन नंबर है। लेकिन इसमें तो आपको टाइम भी लग सकता है ना कि फाइव वन एट सेवन इतने बड़े नंबर को पहले हम डिवाइड करें। मत डिवाइड कीजिए, ध्यान से सुनिए। फाइव वन एट सेवन, इसमें वंस प्लेस पर, यानी कि सबसे पहले जो इकाई का प्लेस होता है, वंस प्लेस पर कौन सा नंबर है? सेवन। अब आप बताइए, जो वंस प्लेस पर नंबर होता है वो टू से अगर डिवाइड होगा तो वो पूरा नंबर भी टू से डिवाइड होगा। तो हमारा वंस प्लेस पर कौन सा नंबर है? सेवन। क्या सेवन टू से डिवाइड होता है? जी नहीं। तो इट मीन्स वन, अ, फाइव वन एट सेवन, ये पूरा नंबर भी टू से डिवाइड नहीं होगा। और अगर ये डिवाइड नहीं होगा तो ये इवन नंबर नहीं है। चलिए दूसरा एग्जाम्पल देखते हैं, जिसमें मैंने आपको दे दिया आपका नाइन्टी सिक्स। नाइन्टी सिक्स में वंस प्लेस पर कौन सा नंबर है, यानी कि सबसे लास्ट में हम क्या लिख रहे हैं नाइन्टी सिक्स में? सिक्स। ठीक, सिक्स टू से डिवाइड होता है, बिल्कुल होता है, तो इट मीन्स नाइन्टी सिक्स पूरा टू से डिवाइड हो जाएगा। ओके, तो बहुत सिंपल है। कोई भी नंबर अगर किसी भी नंबर के लास्ट में टू फोर सिक्स एट और ज़ीरो अगर ये फाइव डिजिट में से कोई भी नंबर किस, कितना भी बड़ा कोई भी नंबर है, उनके लास्ट में अगर ये नंबर आते हैं two four six eight zero तो it means वो नंबर टू से डिवाइड हो जाएगा और टू से डिवाइड हो रहा है तो वो नंबर है इवन नंबर नंबर पर। आइए जानते हैं ऑड नंबर क्या होते हैं। सिंपल है, अगर नंबर टू से डिवाइड नहीं होगा तो it means वो नंबर कैसा है? ऑड नंबर है। एग्ज़ाम्पल जैसे हम चलते हैं ट्वेंटी फाइव क्या ये टू से डिवाइड होगा? नो तो it means ये नंबर क्या है? ऑड नंबर एक और एग्ज़ाम्पल देखते हैं, जिससे कि हमारा है थर्ड फिफ्टीन वन फाइव ये टू से डिवाइड होगा? नो तो it means ये क्या है? ऑड नंबर है सिंपल ओके तो ऑड नंबर तो बहुत इजी है। अगर टू से डिवाइड नहीं हो रहा है तो नंबर सिंपल सी बात है ऑड नंबर ही होगा। अब हम बात करते हैं ओके स्टूडेंट्स now अब बात करते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट नंबर यानी कि प्राइम नंबर्स की। बेसिकली प्राइम नंबर यानी कि प्राइम मिनिस्टर से आप इसको रिलेट कर सकते हैं। जिस तरह से प्राइम मिनिस्टर हर किसी के क्या घर जाते हैं? जी नहीं, वो कुछ स्पेशल लोगों के वहाँ ही जाते हैं। तो ऐसे ही प्राइम नंबर होते हैं। प्राइम नंबर वो नंबर्स होते हैं जो किसी भी टेबल से डिवाइड नहीं होते, सिर्फ़ अपने टेबल से डिवाइड होते हैं। एग्ज़ाम्पल ध्यान से सुनिएगा मैंने क्या बोला। प्राइम नंबर ऐसे नंबर्स जो किसी और के टेबल से डिवाइड नहीं होते। किससे डिवाइड होते हैं? सिर्फ़ वो अपने ही टेबल में आते हैं, अपने टेबल से डिवाइड होते हैं। एग्ज़ाम्पल टू क्या टू किसी और से डिवाइड होता है? जी नहीं, टू अपने से डिवाइड होगा। थ्री थ्री किसी और से डिवाइड हो सकता है? नो, अपने से डिवाइड होगा। ठीक, टू थ्री के बाद फोर फोर तो डिवाइड हो जाता है। It means four prime number नहीं होगा। तो टू थ्री के बाद नेक्स्ट प्राइम नंबर हमारा क्या होगा? फाइव। बहुत अच्छे, आगे आप सोचिए कौन सा होगा? सिक्स होगा प्राइम नंबर। सिक्स तो डिवाइड हो जाता है इजीली टू से थ्री से, तो सिक्स प्राइम नंबर नहीं होगा। तो टू थ्री फाइव ऐसे ही देखेंगे आप seven eleven thirteen seventeen nineteen twenty three twenty nine thirty one, इस टाइप से आपको बहुत सारे प्राइम नंबर मिल सकते हैं। ठीक है, तो आज आप लोग अभी मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर दिखाइए 50 से 80 तक के बीच के प्राइम नंबर आपको कौन कौन से आ रहे हैं। रिकॉल कीजिए आपको कौन कौन से लग रहा है जो 50 से 80 तक के बीच के प्राइम नंबर है। तो प्राइम नंबर बहुत सिंपल है, ऐसे नंबर्स जो किसी भी टेबल में नहीं आते वो प्राइम नंबर हुए। ओके, तो याद रहेगा आपको इवन नंबर, ऑड नंबर और प्राइम नंबर। तो आपको अगर कुछ भी प्रॉब्लम आ रहा है आप कमेंट बॉक्स में लिखिए, या फिर आप मुझे इंस्टा पर Himani Bundela थर्टीन के नाम से फॉलो भी कर सकते हैं और वहां अपना डायरेक्ट क्वेरी मुझे सेंड भी कर सकते हैं। ओके, चलिए नाउ जय हिंद, जय भारत।